दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में areca palm के पौधे को शेयर करने जा रही हूँ। तो दोस्तों, नर्सरी से लाने के बाद में अगर आपके पौधे ने ग्रोथ को रोक दिया है, उसकी पत्तियाँ पीली हो रही हैं और आपका पौधा भी बिल्कुल डल सा हो गया है, तो आज के वीडियो में इसके लिए कुछ ऐसी care_tips के साथ में कुछ ऐसी फर्टिलाइज़र्स को शेयर करूँगी जिसके के इस्तेमाल से आपका areca palm का पौधा पूरे साल भर हरा भरा रहेगा। तो क्या है care_tips और क्या है fertilizer, चलिए आगे वीडियो में देखते हैं।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करती हूँ।
दोस्तों, areca palm एक खूबसूरत पत्तियों वाला इंडोर प्लांट है और ये घर में मौजूद पॉल्यूशन को कम करने के साथ में हवा को शुद्ध करने वाला पौधा है। ये पौधा जहाँ पर भी रखा होता है वहाँ के आसपास एरिया में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ जाती है, जिसकी वजह से उस जगह का वातावरण काफ़ी शुद्ध हो जाता है। लेकिन अक्सर ये पौधा घरों में कुछ समय तक तो ठीक चलता है, लेकिन उसके बाद फिर ये अपनी ग्रोथ को रोक देता है और पत्तियाँ इसकी पीली होने लगती हैं। तो आइए जानते हैं इसको किस तरीके की मिट्टी में और क्या इसकी care_tips हमें करनी चाहिए।
सबसे पहले इसके सॉइल मिक्सचर की बात कर लेते हैं अच्छी ग्रोथ के लिए। तो इसको अच्छी ग्रोथ करने के लिए एसिडिक सॉइल की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए आप इस पौधे को जब भी अपने घर में लगाएं तो जब इसके लिए सॉइल मिक्सचर को तैयार करें तो उसमें 50% आप साधारण मिट्टी यानी कि बगीचे की मिट्टी को ले लें और उसमें 30% आप रिवर सैंड यानी कि बालू को मिला लें। अगर बालू आपके पास नहीं है तो उसमें आप 30% कोको पीट को मिला लें। अब जो बचा 20% आपके पास है उसमें आप वर्मी कंपोस्ट खाद को मिला लें और तीनों मिक्सचर को अच्छी तरीके से मिलाने के बाद में इस मिक्सचर में अगर आप अपने areca palm को लगाते हैं तो आपका areca palm बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ करेगा। सॉइल मिक्सचर के बाद इसके पॉट की बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, जब भी आप areca palm को अपने घर में लगाएं तो कम से कम 12 इंच के गमले में ज़रूर लगाएं, क्योंकि ये पौधा बहुत जल्दी मल्टीप्लाई होता है और नीचे से नए-नए इसमें पौधे बहुत जल्दी डेवलप होते हैं। इसके अलावा अगर बड़े गमले में लगाते हैं तो ये पौधा काफ़ी घना हो जाता है, साथ में इसमें जो पत्तियां निकलती हैं वो काफ़ी हरी होती हैं, जिन पर शाइनिंग भी रहती है, क्योंकि बड़े गमले में इसको न्यूट्रिशन अच्छी तरीके से मिलता रहता है। चलिए अब देख लेते हैं कि areca palm को सनलाइट की ज़रूरत होती भी है या नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, इसको कभी भी तेज़ धूप वाली जगह पर नहीं रखना चाहिए, क्योंकि ऐसी जगह पर रखने से यह पौधा ख़राब हो जाता है। इस पौधे को आप सेमी शेड वाली जगह पर या फिर शेड वाली जगह पर ही रखें जहां पर इसको धूप ना मिलती हो, लेकिन इसको ब्राइट लाइट मिलती हो।
इसके अलावा areca palm को ऐसी जगह पर हमेशा रखें जहां पर इस पौधे को चारों तरफ से अच्छी तरीके से हवा लग सके। Areca palm के लिए अगर वाटरिंग की बात करें तो फ्रेंड्स इसको ह्यूमिडिटी काफ़ी पसंद है, लेकिन ओवर वाटरिंग से हमेशा पौधे को बचाना चाहिए, क्योंकि ओवर वाटरिंग हो जाने से इसमें रूट रॉट की समस्या आ जाती है। इसलिए तीन से चार दिन में ही इस पौधे पर पानी डालें, लेकिन पत्तियों पर ह्यूमिडिटी बनाए रखने के लिए रोज़ पत्तियों को पानी के शावर से साफ़ ज़रूर करें।
तो दोस्तों, fertilizer को देने से पहले गमले की मिट्टी में और पौधे के ऊपर कुछ ज़रूरी काम कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो सूखी हुई पत्तियां हों उनको काट कर हटा दीजिए। अगर कोई पत्ती ऐसी हो जिसमें कि फंगस वगैरह लग रही हो या साइड से जल सी रही हो, उन सभी पत्तियों को पौधे पर से हटा दीजिए, जिससे कि जब आप fertilizer डालें तो पौधे को उसका सीधा असर मिल सके और पौधा आपका हल्का हो सके। इसके बाद गमले की ऊपर नीचे करके हल्की हल्की सी गुड़ाई कर दें, जिससे कि आपके गमले की मिट्टी मुलायम हो जाए और जड़ों तक हवा आसानी से जाने लगे। साथ में जड़ों को फैलने में आसानी रहे, जिससे कि जब आप fertilizer दें तो आपके पौधे पर उसका जल्दी असर देखने को मिल सके। चलिए देखते हैं कि अब areca palm के पौधे को हमें फर्टिलाइजर्स कौन सी देनी है। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर आपका पौधा 10 इंच के गमले में या फिर 12 इंच के गमले में लगा हुआ है और पौधा भी आपका दो से तीन साल पुराना है, तो उसके लिए आप लगभग दो से तीन चम्मच फ्रेश चाय की पत्ती को ले लें। यूज़ करी हुई चाय की पत्ती को अगर लेते हैं तो फ्रेश चाय की पत्ती की आप लगभग तीन गुनी ले लें, क्योंकि इसमें लगभग सभी पोषक तत्व निकल चुके होते हैं। और ये एक बहुत अच्छी एनपीके fertilizer का पौधों पर काम करती है, क्योंकि इसमें nitrogen, फास्फोरस, पोटेशियम पाया जाता है। इसी के साथ में चाय की पत्ती पौधे की मिट्टी को हल्का सा एसिडिक भी बनाती है, जिसकी वजह से पौधे अच्छी तरीके से ग्रोथ करते हैं। दूसरी चीज़ जो कि पूरी तरीके से ऑर्गेनिक है, उसके लिए आप नीम खली के पाउडर को ले लें, क्योंकि दोस्तों नीम खली के पाउडर में प्रोटीन, nitrogen, फास्फोरस, पोटास के साथ साथ आयरन और फैट्स भी पाया जाता है, जिसके के इस्तेमाल से पौधे काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं और जो पत्तियों वाले पौधे होते हैं वो nitrogen की वजह से काफ़ी हरे भरे रहते हैं। तो इतनी fertilizer बनाने के लिए यहाँ पर आप एक से दो चम्मच नीम खली के पाउडर को ले लें। अब तीसरी चीज़, आपको सूखा हुआ आधा नींबू का छिलका लेना होगा। तो दोस्तों नींबू के छिलकों में काफ़ी अधिक मात्रा में विटामिन सी के साथ साथ पोटेशियम, कैल्शियम, फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट जैसे गुण पाए जाते हैं। और सबसे बड़ी बात होती है कि नींबू के छिलके मिट्टी को हल्का सा एसिडिक बनाने का काम करते हैं, क्योंकि areca palm का पौधा एसिडिक मिट्टी में ही अच्छी तरीके से ग्रोथ करता है, क्योंकि ये पौधा सॉल्टी वाटर का पौधा है, यानी कि कोकोनट फैमिली का पौधा है और जो खारा पानी यानी कि जो समुद्र का पानी होता है उस तरीके के पानी में काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रोथ करता है। तो सूखा छिलका अगर आपके पास नहीं है तो यूज़ करे हुए छिलके को आप आधा या एक लीटर पानी में अच्छी तरीके से 24 घंटे के लिए भिगो कर छोड़ दें। तो दोस्तों, नींबू के छिलके में जो भी पोषक तत्व हैं वो सब पानी में निकल कर आ जाएँगे। अब आप दोनों fertilizer को या सूखा नींबू का छिलका है तो उसको भी इसी में मिलाकर तीनों चीज़ों को areca palm की मिट्टी में गुड़ाई करी हुई डाल दें और ऊपर से आप पानी डाल दें। और अगर आप नींबू के छिलके का पानी बनाए हैं तो उस पानी को आप डाल दें। तो दोस्तों, अगर आप महीने में एक बार इस fertilizer का अपने areca palm के पौधे पर इस्तेमाल करते हैं तो आपका पौधा काफ़ी तेज़ी से ग्रोथ करेगा। साथ में आप देखेंगे कि वो पूरे सीजन भर यानी कि साल भर हरा भरा भी बना रहेगा। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर दोस्तों पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें। मिलती हूँ किसी अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए दोस्तों हैप्पी गार्डनिंग।